liberty के कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए आज हम Isaiah Berlin को पढ़ेंगे, जिसने liberty के कॉन्सेप्ट को एनरिच करते हुए उसने दो तरह की टाइप्स liberty की बताई कि Negative liberty और Positive liberty. उसने कहा आज तक जितने भी पॉलिटिकल फिलोसफर हुए हैं उन सबको हम दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, Negative liberty के समर्थक और Positive liberty के समर्थक। जिसमें Negative liberty में हॉब्स को रख सकते हैं, लॉक को रख सकते हैं, या फिर उसके बाद के ये जो है बर्लिन भी खुद उसी कैटेगरी में था, और बेंजामिन कोस्टा को रख सकते हैं। तो और Positive liberty में रूसो को रख सकते हैं, कांट को रख सकते हैं, हेरल्ड लास्की को या टी एच टोनी को। तो बहुत सारे विचारक हैं जो Positive liberty की कैटेगरी में रखे जाते हैं। लेकिन बर्लिन ने ये कहना था कि liberty दो टाइप की होती है, Negative और Positive, और सभी विचारकों को उनमें से एक कैटेगरी में रख सकते हैं। तो इसमें अब Negative Positive liberty की बात जो आती है उसमें उसने एक ये लिखा था Two concept of liberty, जो मेजर वर्क है इसका Isaiah Berlin का 1958 में लिखा था। इसी में उसने दो कॉन्सेप्ट बताए थे, Negative liberty और Positive liberty. उसने एक किताब और नए कैसे और लिखे थे, Four essays on liberty, एक अलग और भी ये लिखा था 1969 में। लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है ये इसमें दिए गए Two concept of liberty. इसमें तो दो तरह की liberty की बात करता है और उसके बारे में क्या कहता है और किस liberty को ज़्यादा महत्व देता है, कौन सी liberty दी जानी चाहिए, वो भी ये अपने विचार स्पष्ट करता है। तो Negative liberty तो वही है जो हमने पहले भी कई बार डिस्कस कर चुके हैं। If one is not prevented by others to attain its goal, यदि कोई कोई उद्देश्य कोई गोल प्राप्त करना चाहता और दूसरा व्यक्ति नहीं रोकता उसको, या राज्य उसको नहीं रोकता, या सोसाइटी उसको नहीं रोकती, तो वो व्यक्ति स्वतंत्र है, यानी कि उसके ऊपर बंधन नहीं है। एक किस्म से वही डेफिनेशन ये देता है कि बंधनों का अभाव, जो कभी हॉब्स ने कहा था कि बंधन हटा देने से ही स्वतंत्रता मिलती है। यदि व्यक्ति पर कोई बंधन नहीं है। ये सिर्फ एक बात और है कि सिर्फ एक्सटर्नल कांस्टेंट की बात करता है, सिर्फ बाहरी प्रतिबंध नहीं होने चाहिए, आंतरिक प्रतिबंध हो सकते हैं, not the internal, not the natural और इनर कॉन्स्टेंट्स। ये जैसे कहता है कि ए, कोई व्यक्ति ए, अच्छी शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाता, वो मंदबुद्धि है, मंदबुद्धि होने की वजह से नहीं कर पाता, या फिर जो है समाज में गरीब स्थिति है, गरीबी की वजह से वो नहीं कर पाता, तो वो नहीं कह सकते कि वो स्वतंत्र नहीं है। यदि कोई व्यक्ति किसी दूरी पर जाना चाहता है लेकिन रास्ते में पहाड़ है और उस पहाड़ को क्रॉस नहीं कर सकता तो वहाँ तक नहीं जा सकता, तो ये नहीं कह सकते उसको वहाँ जाने की स्वतंत्रता नहीं है। ये तो प्रकृति ने कोई बाधा उत्पन्न कर दी या उसकी अपनी आंतरिक कोई कमजोरी है या कोई दुर्बलता है जिसकी वजह से वो उस लक्ष्य तक नहीं जा सकता। तो ये बात ध्यान रखने की है कि जो बर्लिन ने कहा था कि Negative liberty क्या है, एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल कॉन्स्टेंट, यानी कि बाहरी प्रतिबंधों का अभाव, किसी से भी प्रतिबंध लगते हैं तो उसको अभाव को इसने स्वतंत्रता कहा, और कौन सी जो Negative liberty को उसी कैटेगरी में रखा है। उसकी आंतरिक बाधाएं कुछ हो सकती हैं, प्रकृति की कुछ बनाई हुई बाधाएं हो सकती हैं, तो वो इसमें शामिल नहीं है। फिर दूसरा बात कहता है Positive liberty. Positive liberty को कहता है Individual is own master. ये सेंटेंस ऐसा कैसे भी पूछा जा सकता है कि Individual is own master, ये किसकी स्टेटमेंट है Positive liberty से संबंधित, तो ये Isaiah Berlin की है। इसमें इसमें क्या होता है, ability to control one's own life and achieve one's goal. Positive liberty को कहता है कि एक आदमी के अंदर वो एबिलिटी या कैपेबिलिटी या कैपेसिटी होनी चाहिए कि वो अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने में सक्षम हो। एक किस्म से वही है कि जो liberty उसको मिली हुई है बंधन हटाने के बाद, उनको वास्तव में प्राप्त करने में भी सक्षम हो। किसी को घूमने फिरने की, किसी को बोलने की आज़ादी दी गई है, किसी को कहीं पर रहने की आज़ादी दी गई, किसी को एजुकेशन प्राप्त करने की आज़ादी दी गई है, तो वो आज़ादी तभी है तब वो उनको प्राप्त करने में सक्षम हो। यहाँ बर्लिन ये कहता है कि ये व्यक्ति का अपना निजी मामला है कि वो सक्षम है कि नहीं है, उसमें योग्यता है कि नहीं है, इसमें वो ये नहीं कह सकता कि उसको स्वतंत्रता नहीं मिली। वो कहता है कि स्वतंत्रता का कॉन्सेप्ट सिर्फ यहीं तक सीमित होना चाहिए, Negative liberty तक। Positive liberty का सरकार से कोई लेना देना नहीं और ये liberty का कोई संबंध नहीं है सरकार से। वो फोकस करता है कि Negative liberty पे। तो आगे जैसे कहता भी है कि state can provide only negative liberty, सिर्फ Negative liberty को state प्रोवाइड कर सकता है। Positive liberty is beyond the scope of the state. ये इसका राज्य से कोई लेना देना नहीं, इसका संबंध तो है और व्यक्ति की अपनी पावर से, अपनी कैपेसिटी से है, उसमें राज्य कुछ नहीं कर सकता। तो ये कहता है कि एक तो दोनों में फ़र्क बताता है और दूसरी बात ये कहता है कि Negative liberty ही का संबंध राज्य से है और Negative liberty मिल गई तो इसका मतलब ये कि व्यक्ति को liberty सरकार की तरफ से मिल गई है, इसमें कोई ये ऑब्जेक्शन नहीं कर सकता कि उसको liberty नहीं मिली है। आगे कुछ और उदाहरण देकर स्पष्ट करता हूँ। कहता है यदि कोई व्यक्ति उसकी स्टेटमेंट है ये, ऐसे कि ऐसे भी आप स्टेटमेंट देख लेना, ऐसे ऐसे पूछी जा सकती है स्टेटमेंट किसने दिया, खासकर कन्फ्यूजन होते हैं जब सारे लिबर्टेरियन का नाम लिख देते हैं, यानी कि हेक का, बर्लिन का या नोजिक का, इनमें नाम लिख दे तो सभी के विचार एक जैसे हैं। लेकिन ये जो स्टेटमेंट है ये Isaiah Berlin की है कि यदि कोई व्यक्ति बाज की तरह नहीं उड़ सकता या फिर जो है मछली की तरह नहीं, व्हेल की तरह नहीं तैर सकता, तो वो ये नहीं कह सकता कि उसको political liberty on इस काउंट उसको नहीं मिली है। उसको कोई नहीं रोकता, अगर उड़ना चाहे, अगर उड़ने की कैपेसिटी है तो उड़ जाए, तैरने की कैपेसिटी है तो तैर जाए। ये प्रकृति के या भगवान की कह सकते हो या फिर व्यक्ति की अपनी लिमिटेशन है, वो ये काम नहीं कर सकता। तो इसीलिए इसी ऐसा उदाहरण देकर जो बर्लिन समझाना चाहता है कि इससे सरकार का कोई लेना देना नहीं, यानी कि अगर इंटर इनर कांस्टेंट कुछ है, उसकी आंतरिक बात है, नेचुरल कांस्टेंट है, तो इसमें स्वतंत्रता का हनन इसका नहीं माना जा सकता। The existing social inequality can not be questioned from the point of view of liberty. ये लिबर्टेरियन थिंकर था, जो स्वतंत्रतावादी विचारक थे, जिसमें Isaiah Berlin, हेक और रॉबर्ट नोजिक और फ्राइडमैन, ये नाम मुख्य रूप से आते हैं, जिनका कहना था कि liberty को ही फोकस किया जाना चाहिए, liberty को Equality के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए और समाज इक्वल हो ही नहीं सकता। समाज में इनइक्वलिटी है, अगर आपको समाज को इक्वल करने की कोशिश करोगे तो आप योग्य व्यक्तियों का हिस्सा छीनकर कुछ अयोग्य व्यक्तियों को देने की कोशिश कर रहे हो, जो कि नहीं होना चाहिए। तो यहाँ भी ये कहता है कि सोशल इनइक्वलिटी जो एग्जिस्टिंग है, जो है, उनको आप ये नहीं कह सकते कि इस liberty से इसका कोई लेना देना नहीं। जैसे पीछे लास्ट के जैसे विचारकों ने क्या कहा था, उन्होंने कहा था जब तक समाज में इनइक्वलिटीज़ हैं जब तक liberty मिल ही नहीं सकती, क्योंकि उस अगर स्ट्रेटिफाइड सोसाइटी में या असमान समाज में कुछ व्यक्तियों को पिछड़े हुए हैं या बहुत गरीब है तो उनको तो स्वतंत्रता मिल ही नहीं सकती। तो स्वतंत्रता देने के लिए समाज में ये सोशल इनइक्वलिटी को घटाना पड़ेगा या मिटाना पड़ेगा। लेकिन ये कहता है कि सोशल इनइक्वलिटी का liberty से कोई लेना देना नहीं, liberty negative liberty है, एब्सेंस वो है कांस्टेंट उसके ऊपर से हटा दिए हैं, अब वो स्वतंत्र है, अगर वो नहीं कर सकता ये उसकी कमी है। लेकिन Positive liberty के समर्थक क्या कहेंगे, वो ये कहेंगे नहीं, समाज में भी बाधाएं हैं, ये भी एक बाधा है, गरीबी भी एक बाधा है, उसके लिए एक बंधन है, वो भी जब तक दूर नहीं होगी, सोशल इनइक्वलिटी उसके साथ भेदभाव होता है वो भी उसके लिए एक बाधा है। अगर ये बाधाएं दूर नहीं होंगी तो व्यक्ति स्वतंत्र नहीं हो सकता।
Freedom of the opportunity to act not action itself. तो ये सिर्फ कहता है कि उसको अपॉर्चुनिटी टू एक्ट, उसको काम करने का अवसर दे दिया है। अब अवसर देने के बाद वो काम नहीं कर पाता है या नहीं करता है तो इसका फिर liberty से कोई संबंध नहीं है। वो कहता है अगर आपने अपॉर्चुनिटी दे दी कोई काम करने की तो इसका मतलब आपने उसको स्वतंत्रता दे दी। अब एक्चुअल में वो एक्शन लेता है या काम करता है नहीं करता है तो उसका कोई लेना देना नहीं है। Liberty is not related to democracy, equality और Justice. ये इनसे भी कहता है, इनसे रिलेटेड नहीं है कि Democracy का कोई संबंध इससे है, Equality से, या ना इससे liberty से Equality का कोई संबंध है, ये अपनी अलग अलग चीज़ें, Justice का कोई संबंध है। क्योंकि जो दूसरे विचारक है, जो दूसरी विचारधारा से नहीं, Positive liberty की जो बात करते हैं, जो सोशलिस्ट आइडियोलॉजी से प्रभावित है, वो जैसे सोशल Justice की बात करेंगे उसके लिए liberty को लिमिट करना पड़ेगा। और सोशल वेलफेयर की बात करते हैं, सबको Equality देने के लिए, ना सबको liberty देने के लिए, वो Equality की बात करते हैं और Democracy की बात करते हैं। लेकिन ये विचारक इस तरह की इनसे जोड़ना पसंद नहीं करते। Isaiah Berlin इसको नहीं जोड़ता इनके साथ। अब जो है आगे आता है फिर for the welfare of a people और justice liberty can not be redistributed. तो ये जो विचारक है ये कहते हैं कि सोशल Justice के नाम पर आप किसी की liberty नहीं छीन सकते। इस पर भी बड़ा विवाद रहता है कि सोशल Justice के लिए तो ऐसा करना पड़ता है कि जिन व्यक्तियों ने ज़्यादा कमाया है, ज़्यादा सफलता पाई है, उनके हिस्से का कुछ लेकर गरीबों में बांटना पड़ता है, या रीडिस्ट्रीब्यूशन जिसको हम कहते हैं सोशल वेलफेयर के लिए। तो इसमें भी दोनों विचारधारा, एक तो है जो है जो सोशलिस्ट आइडियोलॉजी या फिर मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी है, या फिर पॉजिटिव लिबरलिज्म है, या जो फेबियनिज्म है, वो लोग सोशल वेलफेयर की बात करते हैं। लेकिन जो क्लासिकल लिबरलिज्म है जो लॉक ने शुरू किया था, या फिर जो लिबर्टेरियन है, जो दोबारा से इसको न्यू क्लासिकल भी बोल सकते हैं, जो दोबारा से क्लासिकल लिबरलिज्म पर की को फोकस करता है, जिनको हम लिबर्टेरियन बोलते हैं, वो लोग कहते हैं कि सोशल Justice का कॉन्सेप्ट उचित नहीं है, ये व्यक्ति की स्वतंत्रता को सीमित करता है। अब ये बात तो उसने बता दी कि दो तरह की liberty है, और Negative liberty का मतलब ये है, Positive का ये है, और राज्य का संबंध Negative liberty से। अब वो कुछ और लॉजिक देता है Isaiah Berlin कि Negative liberty क्यों अच्छी है Positive liberty की बजाय। एक तो कहता है कि Negative liberty प्रेफरेबल, इसको प्रेफर दिया जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि it provides guarantee against the danger of authoritarianism और paternalism.
तो ये कहता है कि Negative liberty का मतलब है सरकार की शक्तियों को सीमित रखना, सरकार बंधन नहीं लगे, लोगों को स्वतंत्र छोड़ दे, लोग अपने अवसर दे दिया, फिर अपना जो करता है उसको अवसर को एंजॉय, अवसर को का उपयोग कर सकता है। तो ये कहता है कि इससे सरकार जो तानाशाही बनने से रोका जा सकता है या उसको पितर पितरात्मक पितरवाद से भी रोका। पितरवाद का मतलब ये होता है कि जैसे एक पेरेंट्स बच्चों को गाइड करता है हर एक चीज़ पर, उनके लिए खुद डिसीजन लेता है, तो उस तरह की प्रवृत्ति भी होती है कि व्यक्ति खुद अपना एक विवेकशील प्राणी है, जो कि क्लासिकल लिबरलिज्म की एक मेन टेनेंट है कि वो व्यक्ति को एक विवेकशील प्राणी मानते हैं, एक रीजनेबल पर्सन मानते हैं जो अपना भला बुरा खुद सोच सकता है। तो ये कहते हैं कि राज्य को आपने Positive liberty की बात कर दी। Positive liberty देने का मतलब ये है कि आप राज्य को ज़्यादा शक्तियाँ दे रहे हो ताकि राज्य ऐसी सर्कमस्टेंसेस अवेलेबल करवाए लोगों की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, पावर बढ़ाने के लिए, या फिर पिछड़े वर्ग को ऊपर उठाने के लिए, उनको ज़्यादा सुविधाएं देने के लिए। तो आप एक किस्म से राज्य को ज़्यादा शक्तियाँ दे रहे हो और राज्य को ज़्यादा शक्तियाँ दोगे तो राज्य का स्वरूप धीरे धीरे तानाशाही हो सकता है या पितरवाद से प्रभावित हो सकता है। तो ये कहा था कि अगर Negative liberty तक सीमित रहेंगे तो सरकार को है जो है वो तानाशाही नहीं बनेगी। तो उसको तानाशाह बनने से रोकने के लिए Negative liberty ही ज़रूरी है। And allows plurality of goals and values. और इससे क्या होता है कि ये लोगों को स्वतंत्र छोड़ना होता है। Negative liberty का मतलब है अपने बंधन हटा दिया और लोग स्वतंत्र हैं, तो अपनी इच्छा के अनुसार अपने गोल डिसाइड कर सकते हैं और उस goals को अपने वैल्यूज़ या goals अपने डिसाइड कर सकते हैं, उनको अपने तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन यदि सोसाइटी यानी कि यदि राज्य या गवर्नमेंट जो है वो उसके हाथ में बात आ गई, उसको काम सौंप दिया कि आप liberty, Positive liberty दो, तो फिर वो गाइड करना शुरू कर देगी भी कौन से उद्देश्य प्राप्त करने हैं, उद्देश्य वही निर्धारित करने लग जाएगी। तो इससे फिर प्लूरलिटी नहीं रहेगी, लोगों की जो अपने गोल डिसाइड करने के जो अधिकार है वो नहीं रहेगा। तो इसलिए ये तर्क देकर जो है Isaiah Berlin ये साबित करना चाहता है कि Negative liberty में भले ही कुछ कमियां हो सकती हैं, लेकिन ये तर्क ऐसे इनके आधार पर फिर भी Negative liberty ही प्रेफर की जानी चाहिए, Positive liberty की तरफ नहीं जाना चाहिए। तो ये विचार थे जो थे Isaiah Berlin के थे Negative और Positive liberty को लेकर। अब सी बी मैकफरसन एक अलग विचार के जिसको Positive liberty का समर्थक है, उसने एक किताब लिखी थी democratic theory essay on retrieval. तो इस बुक में उसने इसकी Criticized की थी। तो ये भी NET के लिए पूछा जा सकता है कि ये किताब का नाम भी पूछा जा सकता है सी बी मैकफरसन का, और उसको पूछा जा सकता है कि किसने इसको Criticized किया था मुख्य रूप से। ठीक है, तो ये विचार थे Negative और Positive liberty के Isaiah Berlin के। धन्यवाद।